हलो फ्रेंड, NDC News में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अर्शना कौशल NDC News हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और चटपड़ी स्टोरीज तो दोस्तों देखना ही रहेगा आज अर्श NDC News में आपके लिए क्या है खास कई लोग नहाते समय शरीर के कुछ हिस्सों पर साबुन लगाने की गलती करते ही जिस पा नुकसान उन्हें बाद में चुकाना पड़ता है दरसल नहाते समय अगर आप भी अपने खास अंगों को साफ करने के लिए साबुन का इस्तिमाल करते हैं तो संबर जाएं आपका ऐसा करना आपको मुसीवत में डाल सकता है आई जानते हैं कौन से हिपोगन जहां हमें साबुन नहीं लगाना चाहिए डॉक्टरों की माने तुर शरीर के गुप्तु हिस्सों पर साबुन लगाने से वहां की त्वचा नरम पर जाती है जिसकी बजह से व्यक्तिक खुझली के समसर हो सकती है डॉक्टरों की माने, तो कई लोग ने हाते समय शरीर के गुप्तु हिस्सों पर एक बार नहीं बल्खी कई बार साबुन लगाते हैं, उनका ऐसा करना खत्रे की निशानी है बताते हैं, शरीर पर एक से अधिक बार साबुन लगाने से उस जगेहती पसीना आता है, जिसकी बजह से वहां की त्वचा ड्राई हो जाती है, जिसकी बजह से वहां की स्किन काफी सक्षी हो जाती है बाप जूदिस के अगर आपको शरीर के इसंग पर खुजने के समय स्या हो रही है तो समय रहते ही इसका इलाज करबाने वरना ये किसी बड़ी बीमारी का कारण बन सकता है लेकिन अगली बाद नहाते समय इस बात का ध्यान जरूर रखे कि आपको अपने गुपतंगों पर साबू नहीं लगाना है इसके अलावा कई लोग नहाने के बाद टॉबल से अपने शरीर को रगड़ रगड़ कर साफ करते हैं ऐसा करते समय उन्हें लगता है कि ऐसा करने से उनकी त्वचा स्यादा साफ हो जाएगी लेकिन ऐसा नहीं है नहाने के बाद टॉबल से द्वचा को रगड़ रगव साफ करने से स्किन ध्राई हो सकती है इतना ही नहीं शरीर से बाल ज़ड़ने का खत्रा भी बना रहता है